आज मुलाकात हुई, मैंने अगले पांच साल दिल्ली का विकास करने के लिए, दिल्ली के लोगों के लिए काम करने के लिए उनसे सहयोग मांगा और उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह से दिल्ली के कामों के लिए सहयोग करेंगे और उनसे अभी पिछले कुछ दिनों में जो दिल्ली में हालात हुए उस पे भी चर्चा हुई मैंने उनको बताया कि अभी इतवार को दिल्ली में पूरी दिल्ली के अंदर बहुत जबरदस्त अफवाएं फैली थी चारो तरफ अफरात अफरी का माहौल हो गया था जिसमें दिल्ली पुलिस ने बहुत अच्छा रोल अदा किया और जिस तरह से दिल्ली पुलिस के ऑफिसर्स सड़क पे उतर के लोगों को शांती बनाए रखने के अपील कर रहे थे जिस तरह से पुरी दिल्ली के अंदर पुलिस ने अफवाहों को रोखने की कोशिश की और एक बहुत बड़े हादसे को उन्होंने रोका तो ये बहुत ही काबिल तारीफ था और पिछले हफ़ते के सोमवार और मंगलवार की दो रातें जो थी उस वक्त उन दो रातों में सबसे ज़्यादा दंगे हुए थे और एक ही डिस्ट्रिक्ट में थे तो अगर जैसे संडे को इतनी मुस्तेदी के साथ पुलिस ने सारी अफवाहों को रोका और दंगे होने से रोका अगर वो संडे मंडे और ट्यूजडे को एक ही डिस्ट्रिक्ट में था अगर थोड़ा उसी एफिशेंसी के साथ पुलिस उन दो दिन भी काम करती तो शायद कई सारी जान बचाई जा सकती थी हम मैंने प्रधान मंत्री जी से अपील की और उन्होंने भी कहा कि अब हमें ये कोशिश करनी है कि भविश्य के अंदर कभी भी इस तरह की वारदात नहीं होनी चाहिए दिल्ली के अंदर दिल्ली देश की राजधानी है जो भी कदम उठाने की जरूरत है भविश्य में इस सब के लिए चिंगता का विश्य है और जो भी इसमें स्टेप्स उठाने की जरूरत है हम सब को मिलके स्टेप्स उठाने चाहिए ये दंगे करवाने के लिए जो भी जिम्मेदार है मैंने उनसे निवेदन किया चाहे वो किसी भी पार्टी के हो चाहे वो किसी भी धरम के हो टाकि एक tragen, कि इस वी दिली में निकला है, एक कैस तेलंगाना में निकला है, और उसमें केंद्र सरकार और डिली सरकार मिल के काम करेंगे, ताकि यह बहुत एक खतरनाक बिमारी है, दुनिया भर में जहां प्रुद सि यस भी देश में गई है, बहुत तेजी से फैली है, तो इसमें मिलके हम लगों को काम करना पड़ेगा ताकि ये इसको फैलने से रोका जासे किया है. जब आपने पजानमंती से जिक्र किया है कोई भी कितना भी बड़ा बड़ती हो क्या बीजेपी के नेताओं के ब्यान को हमने स्पेसिफिक चर्चा नहीं कि हमने कहा कि इसी पर चर्चा होई कि कोई भी हो जिसने भी दंगा कराया उसको जब हीट स्पीच उदिंटरेश अपना